हेलो नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी को Basic Siksha के इस ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। स्वागत है आप सभी को इस वीडियो में जहां हम बात करने वाले हैं बीटेक कोर्स के बारे में। यदि आप इस समय ट्वेल्थ क्लास परस्यू कर रहे हैं या फिर ट्वेल्थ के बाद ड्रॉप लिए हैं तो आपके बीटेक कोर्सेज करने के लिए जो है आपके दो रास्ते होते हैं। एक तो आपका जेई मेंस या जेई के थ्रू जो है बच्चे जाते हैं, जिसमें आप क्वालिफाई करते हो तो आपको एनआईटी और आईआईटीज मिलते हैं। लेकिन उसके अलावा भी जो भी कैंडिडेट्स चाहते हैं कि बिना जेई दिए बीटेक कोर्सेज को परस्यू करना, तो आप सभी के लिए जो है बीटेक कोर्सेज के लिए एक और एग्जाम आप दे सकते हैं, वो है सीयूईटी यूजी 2025। और जो भी स्टूडेंट्स इस समय मैथ बैकग्राउंड से हैं उन सभी के लिए बीटेक कोर्सेज परस्यू करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज है सीयूईटी 2025 के लिए, क्या सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होने चाहिए, क्या उसके लिए syllabus है और कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी में क्या-क्या कोर्सेस आप बीटेक के लिए परस्यू कर सकते हैं, इसी पर जो है इस वीडियो में डिटेल में बातें करने वाला हूं। विगत आठ सालों से हमने हजारों बच्चों को यूजी एंट्रेंस एग्जामिनेशंस के लिए गाइड करके देश के टॉप यूनिवर्सिटीज में different courses BTech, BSc, BCom, B pharma, BLLB जैसे अलग-अलग अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए गाइड किया। और इस चैनल पे हम लोग आपको सीयूईटी और आईसीआर की प्रिपरेशन से ही रिलेटेड और साथ में आपको काउंसलिंग और एडमिशन से रिलेटेड हर अपडेट को प्रोवाइड करते हैं। तो अगर अभी तक आपने सीयूईटी आईसीआर से रिलेटेड टेस्ट अपडेट के लिए आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो जरूर से इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर हम बात करें बीटेक कोर्स तो एक तरह का प्रोफेशनल कोर्सेस माना जाता है, चाहे आपको बीटेक डेयरी टेक्नोलॉजी से करना हो, फूड टेक्नोलॉजी से करना हो, कंप्यूटर साइंस से करना हो, या फिर सिविल इंजीनियरिंग करनी हो, या फिर आपको मैकेनिकल से करना हो, इलेक्ट्रिकल या ईसीई से करनी हो, बहुत सारे आपके पास नंबर ऑफ यूनिवर्सिटीज है ऑल ओवर इंडिया जिसमें आप बीटेक कोर्स परस्यू कर सकते हैं। लेकिन यहां पर एक ही एग्जाम आपको देना है जो है आपकी सीयूईटी, और सीयूईटी के थ्रू आप कैसे दे सकते हो, क्या-क्या सब्जेक्ट पढ़नी होगी, इसी पर बातें करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अगर बेसिक सीयूईटी का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखा जाए तो जो भी कैंडिडेट्स इस समय there is no age limit, age limit यहां पे नहीं दी गई है। और जो भी बच्चे ट्वेल्थ क्लास पास आउट हो चुके हैं या इस समय ट्वेल्थ पढ़ रहे हैं वो सभी बच्चे सीयूईटी 2025 के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। लेकिन आपको यहां पे एक चीज क्या करना पड़ेगा कि जो भी आप सब्जेक्ट चूज करते हो या जो भी आपकी क्राइटेरिया है, ये सिर्फ एक जनरल क्राइटेरिया आपको मीट ना करते हुए आपको यूनिवर्सिटी वाइज स्पेसिफिक क्राइटेरियाज भी आपको पता होना चाहिए। जल्दी आपको university wise course specific videos भी आपको इस चैनल पे मिल जाएगा। तो मेनली जो है यहाँ पे एज लिमिट की कोई क्राइटेरिया नहीं है और टेन प्लस टू जो आपका ट्वेल्थ है वो आप पास आउट होना चाहिए, या इस समय आप ट्वेल्थ में अपियरिंग भी है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पे प्लस टू में आपका टेन प्लस टू होना चाहिए, आप साइंस बैकग्राउंड से रहना जरूरी है, और आपका टेन प्लस टू में पीसीएम सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी होना जरूरी है। किसी किसी कोर्सेस में बीटेक के लिए आपको पीसीबी वालों को भी कंसीडर करते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द जगह पे जो है यहाँ पे पीसीएम की ही जरूरत होगी आपको, ठीक है, तो आपके ट्वेल्थ में, उसी के बाद आप एलिजिबल हो गए। उसके बाद जब समझते हैं CUET BTech exam pattern क्या है, तो अगर देखोगे सीयूईटी में टोटल आपके इकसठ सब्जेक्ट का एग्जाम होता है, जिसमें तैंतीस लैंग्वेज, सत्ताईस डोमेन और एक जनरल टेस्ट होगा। लेकिन एक कैंडिडेट जो है मैक्सिमम छह सब्जेक्ट का चुनाव कर सकता है, यानी कि मैक्सिमम छह टेस्ट पेपर, जिसमें आपके डोमेन जितना चाहो उतना हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम छह कर पाओगे। एक जनरल टेस्ट एक लैंग्वेज करोगे तो चार डोमेन मैक्सिमम कर सकते हो, दो लैंग्वेज एक जनरल टेस्ट करोगे तो तीन डोमेन मैक्सिमम कर सकते हो। It is up to you कि आपको, लेकिन बीटेक के लिए क्या डोमेन चूज करना है, क्या करना है, सब बताऊंगा। इस वीडियो को लास्ट तक देखोगे, एक एक पॉइंट क्लियर हो जाएगा। मैक्सिमम आपको छह सब्जेक्ट का चुनाव होगा, तेरह लैंग्वेजेस में आपके परीक्षा होंगे। पेन एंड पेपर दोनों में मोड में होता है, पेन पेपर भी और सीबीटी मोड में भी परीक्षा होती है, डिपेंडिंग अपॉन कि कितने कैंडिडेट्स ने इस सब्जेक्ट को चूज किया है। उसके बाद अगर क्वेश्चंस की बात करें तो आपका पचास में से चालीस क्वेश्चंस आपको डोमेन में करना है सारे सब्जेक्ट्स में, और आपका जनरल टेस्ट में जो है साठ में से आपको पचास क्वेश्चन जो है यहाँ पे सॉल्व करनी पड़ेगी। आपके लिए डोमेन सब्जेक्ट में पचास चालीस क्वेश्चन करने के लिए पैंतालीस मिनट का समय दिया गया है, लेकिन कुछ डोमेन सब्जेक्ट जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स, इन सब में आपको जो है साठ मिनट का समय दिया जाएगा एक डोमेन सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। लेकिन बाकी जो सब्जेक्ट्स रहेंगे उसमें आपको पैंतालीस मिनट में आपको डोमेन सब्जेक्ट पूरा कवर करनी पड़ेगी। आपके अलग अलग शिफ्ट्स में परीक्षा होंगे, जैसे जब आपका सीयूईटी का एग्जाम मई के महीना में जनरली होता है तो उसमें आपके अलग अलग शिफ्ट में होगा। अब यहाँ पे पूरी पैटर्न अगर देखोगे तो लैंग्वेजेस में भी आपको चालीस क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं आउट ऑफ पचास, मतलब पचास क्वेश्चन टोटल लैंग्वेज में रहेगा। जिस भी लैंग्वेज को आप ऑप्ट करोगे हिंदी या इंग्लिश, तो उसमें पचास में से आपको चालीस करने होंगे। इसी के अलावा आपके जो दूसरा डोमेन सब्जेक्ट वाला सेक्शन उसमें सत्ताईस डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट है। लेकिन अगर आप बीटेक के लिए परस्यू कर रहे हैं तो आपको जो यहाँ पे डोमेन सब्जेक्ट्स में आपको क्या करना पड़ेगा, डोमेन सब्जेक्ट्स में पीसीएम जो है आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में तीन डोमेन सब्जेक्ट्स को आपको पढ़ना होगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ्स। और उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो ज्यादातर यूनिवर्सिटी जो है इंग्लिश लैंग्वेज को बीटेक के लिए कंसीडर करती है, तो यहां से आपको इंग्लिश लैंग्वेज जो है पढ़ना पढ़ेंगे तो आपके लिए मैक्सिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आप कवर कर पाओगे। इसके अलावा जो है आपका थर्ड ऑप्शन जो है वो है आपका जनरल टेस्ट, जिसमें आपको साठ क्वेश्चन में से आपको पचास क्वेश्चन करना पड़ेगा, यानी कि ये जनरल टेस्ट भी आपको जो है अपना चूज करना है, क्योंकि बहुत सारे प्राइवेट यूनिवर्सिटीज है, डीम्ड यूनिवर्सिटीज है जो सीधे जनरल टेस्ट और लैंग्वेज के बेसिस पर भी बीटेक कोर्सेज के लिए एडमिशन ले रहा है। अब यूनिवर्सिटी वाइज कोर्सेज एलिजिबिलिटी पर अलग से आपको सेपरेट वीडियो मिल जाएगा। तो ये आपके लिए जो है जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे चॉइस करना चाहता है तो आपको एक चीज यहाँ पे क्या क्लियर हो गया कि अगर आप यहाँ पे जनरल टेस्ट है ना, जनरल टेस्ट और उसके साथ साथ जो है आपका एक लैंग्वेज, और उसके साथ लैंग्वेज में भी पार्टिकुलरली अगर देखा जाए तो इंग्लिश लैंग्वेज को ज्यादातर कैंडिडेट्स अगर प्रीफर करते हैं तो ये अच्छा होगा। उसके अलावा तीसरा जो है आप लोगों का यहाँ पे फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स, तीन डोमेन जो है आपके लिए एलिजिबिलिटी अगर आप फुलफिल करते हो तो आपके लिए जो है मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज में जो है आपके पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को आप फुलफिल कर पाओगे फॉर बीटेक कोर्सेज, चाहे वो बीटेक आपका कंप्यूटर साइंस से हो, है ना, डेयरी टेक्नोलॉजी से हो, फूड टेक्नोलॉजी से, बायोटेक्नोलॉजी से, या फिर आपके सिविल इंजीनियरिंग, मैकेनिकल, हर तरह के बीटेक कोर्सेज के लिए आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बन जाएगा। लेकिन इन्हीं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के साथ इस बैच की संपूर्ण तैयारी के लिए आपको करना क्या होगा, सीयूईटी 2025 के लिए हम लोगों की ऑलरेडी बैच लाइव हो चुकी है, वरदान बैच ऑलरेडी क्लासेस चल रही है। इस बैच में आपको live theory class, detailed theory class मिलता है, साथ में आपको क्लास के बाद तुरंत डीपीपी डेली प्रैक्टिस शीट मिलती है। और इतना ही नहीं, आपको क्लास के चैप्टर कंप्लीट होने पे प्रैक्टिस सेट दी जाती है विद सॉल्यूशंस, और साथ में एनटीए बेस्ड मॉक टेस्ट आपकी वीकली एंड मंथली बेसिस पे सब्जेक्ट वाइज और कोर्स वाइज भी कंडक्ट कराते हैं हम लोग। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट कि आपको सीयूईटी के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है जो बीटेक कोर्सेज के में पूछे गए हैं, फिजिक्स में, केमिस्ट्री में, मैथ में, जनरल टेस्ट में, लैंग्वेज में, सभी के अलग अलग सेपरेट आपको जो है पीवाईक्यूज की बुकलेट भी आपको अवेलेबल कराई गई है। तो आप उन बुकलेट्स को भी आपको इस बैच में मिल जाएगा, जिससे आप एनालाइज कर सकते हो कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस कैसे थे और किस तरह के सवाल आपको हर सब्जेक्ट में पूछा जाता है। और सबसे खास बात है कि ये जो बैच है हमारी, ये हिंदी और इंग्लिश दोनों सेपरेट मीडियम बैच है, जिसमें आप स्टूडेंट्स जो है इंग्लिश मीडियम के भी तैयारी कर सकते हैं और हिंदी मीडियम के बच्चे भी यहाँ पे प्रिपरेशन कर सकते हैं, वो भी सेपरेट मीडियम है, क्योंकि भाषा जो है अध्ययन के लिए व्यवधान नहीं बनना चाहिए। इस बैच में जुड़ने के लिए आपको करना क्या होगा, नीचे दिए गए लिंक से Basic Siksha आप डाउनलोड करेंगे, साइंस डोमेन से आप सेलेक्ट करके यहाँ पर जो है आप यहाँ पे वरदान बैच को सेलेक्ट करोगे, उसके बाद जो है आपको यहाँ पे पूरी एक्सेस मिल जाएगी। हिंदी और इंग्लिश बैच सेपरेट है, आप उसमें देखकर इनरोल हो सकते हैं। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट खास बात है कि ऑनलाइन के इतिहास में सबसे पहली बार हम लोग जो है मात्र पैंतीस सौ रुपए में जो है पूरी बैच आपकी बीटेक की सारा एक्सेस आपको मिलेगा मात्र पैंतीस सौ रुपए में। और इसमें भी अगर आप चाहते हैं कि इस पूरी बैच में कैसे पढ़ाई होती है, किस तरह से पढ़ाई होती है, तो ऑनलाइन के इतिहास में सबसे पहली बार हम लोग लेकर आए हैं आप सभी के लिए फ्री ट्रायल क्लास बैच, जिसमें आपको वन वीक के लिए पूरी एक्सेस मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट। बस आपको इसमें करना क्या होगा, सिर्फ ग्यारह रुपए के लिए जो है आपको यहाँ पे रजिस्टर करना होगा। ये भी हालांकि ये सर्वर कॉस्ट लगता है, तो इस वजह से हम लोगों ने यहाँ पे मिनिमम ग्यारह रुपए जो है आपका जितना कम हो सकता था हमने इस लाइव ट्रायल क्लासेस के लिए फीस को रखा है। और इस मात्र ग्यारह रुपए में आपको पूरा वरदान बैच की फुल एक्सेस मिलेगी वन वीक के लिए। Live theory classes, DPP, practice set, test series, सारी चीजें आपको जो है एक हफ्ते के लिए मिलेगा सिर्फ और सिर्फ मात्र ग्यारह रुपए में। तो इस बैच में आप इनरोल होकर देख सकते हैं कि कैसे जो है बच्चों को हम लोग गाइड करते हैं और क्या राज है कि जिसकी वजह से Basic Siksha के बच्चे अलग अलग यूनिवर्सिटीज में हर कोर्स में सेलेक्ट होते हैं। इसके अलावा आपको सीयूईटी की free e books previous year questions के आपको मिल जाएगा Basic Siksha आपके इंपॉर्टेंट स्टडी मटेरियल के सेक्शन में। वहां से आप देख सकते हो कि कैसे जनरल टेस्ट और आपका इंग्लिश और आपके फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स का हम लोगों ने स्पेसिफिक पीवाईक्यू का ई बुक्स अवेलेबल है और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप जाके ऐप पे डाउनलोड कर सकते हो। इसके अलावा आपको कोई भी डाउट है, इस कोर्स को ज्वाइन करना है, बैच में ज्वाइन करने में कोई भी दिक्कत आ रही है, तो आप हमारा दिए गए इस eight four three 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 four one zero two six official WhatsApp number पे आप अपना नाम और कोर्स को मेंशन करके अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हैं। ये छोटी सी इंफॉर्मेशन थी इस वीडियो में, इतना ही। इसी तरह के इंटरेस्टिंग एंड अमेजिंग वीडियोस के लिए Basic Siksha को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद।